हेलो मेरे डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, प्रीवियस वीडियो में आपने Rd Sharma class 9 का एक्सरसाइज 2.2 का Questions number 19 तक सॉल्व करना सीखा था। इस वीडियो में हम 20 और उससे आगे क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे। अगर वीडियो ज़्यादा लेंदी नहीं होता है तो फटाफट अगर सॉल्व होंगे क्वेश्चन तो हम लोग कंप्लीट कर लेंगे ये एक्सरसाइज, और ये एक्सरसाइज के साथ हमारा ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर इस चैप्टर में आपको कहीं पर भी डाउट हो तो मैंने एक एक क्वेश्चन का पूरा वीडियो बना दिया है, सारे वीडियोज़ का लिंक, साथ ही जो नोट्स मैंने बनाए हैं उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर कुछ डाउट हो तो इंस्टाग्राम का भी लिंक आपको मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर बोल रहा है कि A and B are distinct positive prime, uh, primes हैं, यानी कि ए और बी हमारे पास नॉर्मल एक तरह से करो नंबर्स हैं। जिस तरीके से हमारे पास दिया हुआ है कि रूट के पावर में थ्री है, ए का क्यू ए के पावर में सिक्स है और बी के पावर में माइनस फोर है, इक्वल टू ए के पावर में एक्स है, बी के पावर में टू आई है। यहाँ जो आपको एक्स और वाई दिख रहा है इसी का आपको वैल्यू निकालना है। चलिए फटाफट सॉल्व करते हैं इन्हें। तो ये हमारा क्वेश्चन है। सबसे पहले हम देखेंगे कि रूट के पावर में कितना है, थ्री है, तो हम लोग रूट को हटा देंगे यहाँ से। ये हमारे पास हो जाएगा ए के पावर में सिक्स, बी के पावर में माइनस फोर, और ये जो हमारे पावर में थ्री था ये आ जाएगा वन बाई थ्री इस तरीके से। इक्वल की साइड में हमारे पास ए के पावर में एक्स, बी के पावर में टू वाई। यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला लगा है ये आप लोगों को मैंने पिछले वाले वीडियोस में बताया है। अब ये जो रूट के पावर में वन बाई थ्री आया है, हम लोग यहाँ ब्रैकेट को यानी कि हटा देते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा ए के पावर में सिक्स और मल्टीप्लाई में वन बाई थ्री, साथ ही साथ ये जो बी के पावर में माइनस फोर है इसका ही मल्टीप्लाई वन बाई थ्री से हो जाएगा। इक्वल के उस साइड में ए के पावर में एक्स एंड बी के पावर में टू वाई रहेगा। थ्री वन जा थ्री हो गया, थ्री टू जा सिक्स आ गया, तो ए के पावर में टू हो गया। फिर यहाँ पर हमारे पास कुछ नहीं बच रहा है, यानी कट तो हो नहीं रहा है, तो ये हो जाएगा बी के पावर में फोर वन जा फोर, यानी कि minus four divide by three. Equal की साइड में ए के पावर में एक्स है, बी के पावर में टू वाई है। यहाँ पर से दोनों को कंपेयर करो, जैसे ए है यहाँ पर भी ए है, तो हम लोग यहाँ पर से अगर ए से ए को कैंसिल कर दिया तो आप लोग ऐसे लिख सकते हो, ए का स्क्वायर इक्वल टू ए के पावर में एक्स है, ए से ए को कैंसिल करोगे तो टू इक्वल टू एक्स आ जाएगा, या फिर एक्स इक्वल टू टू लिख सकते हो, तो एक्स का जो वैल्यू होगा वो टू होगा। उसी तरीके से बी के पावर में माइनस फोर बाई थ्री है, इधर हमारे पास बी के पावर में टू वाई है, बी से अगर बी को कैंसिल करोगे तो minus four by three equal to two y आ जाएगा। टू को इधर ट्रांसफर कर दो तो इधर मल्टीप्लाई में इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा, तो फोर बाई थ्री नीचे में ऐसे टू हो जाएगा, इक्वल टू साइड में वाई बचेगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो ऊपर में minus two divide by three equal to y आ गया। तो इस तरीके से आपको वाई का वैल्यू निकल जाएगा और एक्स का वैल्यू निकलेगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। सिंपल से क्वेश्चन था, इससे मुश्किल क्वेश्चन आपने पहले सॉल्व कर रखे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमारा 21 का फर्स्ट क्वेश्चन है, जहाँ पर हमें फिर से उसी टाइप से एक इक्वेशन दिया हुआ है और हमें बोल रहा है कि x और y का वैल्यू निकालना है। तो हम लोग यहाँ पर फिर से वही a और b का वैल्यू पहले निकालेंगे, इक्वल के राइट साइड से उसको कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले ब्रैकेट्स को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर पावर में सेवन है, तो ध्यान रखना कि ये सभी के पावर में है, ठीक है। ये इसका पावर में भी मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ भी होगा, नीचे में भी दोनों के साथ होगा। तो ए के पावर में ये हो जाएगा माइनस सेवन, क्योंकि सेवन वन जा सेवन होता है। बी के पावर में हो जाएगा फोर्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन। नीचे में भी हमारे पास ए के पावर में फोर्टीन हो जाएगा और बी के पावर में हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, और ये माइनस की साइन उतर जाएगी। डिवाइड के साइन के साथ इधर भी हम लोग वही काम करेंगे कि हमारे पास जो ए का क्यूब है, है ना, पहले इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, फिर इधर वाले पास आएंगे।
और हमारे पास बी के पावर में माइनस फाइव है, ठीक है। डिवाइड बाई में हमारे पास ए के पावर में माइनस टू है एंड बी के पावर में थ्री है। तो सबसे पहले देखो हमारे पास ये जो फ्रैक्शन है, अब हम लोग क्या जानते हैं कि अगर डिवाइड के फॉर्म में हो, बेस सेम हो, तो पावर आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाता है, तो वही काम होगा। ए के पावर में सेवन है उसमें से फोर्टीन माइनस हो जाएगा, बी के पावर में फोर्टीन है उसमें से माइनस हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एट। तो देखो माइनस करके फिर अगर मैं माइनस ट्वेंटी एट लिखूंगा तो माइनस और माइनस क्या होगा, प्लस होगा, तो इसीलिए मैं डायरेक्ट यहाँ पर प्लस ट्वेंटी एट लिख देता हूँ, नहीं तो एक स्टेप मुझे एक्स्ट्रा लिखना पड़ेगा। और इक्वल के राइट साइड में जो भी हमें दिया हुआ है उसको एज इट इज़ आपको हर स्टेप में उतारते जाना है। डिवाइड के साइन लगा लेते हैं, यहाँ पर भी वही काम करेंगे। ए का क्यूब है, उसके बाद उसको माइनस करना है माइनस टू को, तो वही होगा, फिर माइनस माइनस प्लस टू बन जाएगा, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे प्लस टू लिख देता हूँ। और इधर हमारे पास बी के पावर में माइनस फाइव है, उसमें से माइनस कर देंगे थ्री को, इक्वल के उस साइड में ए के पावर में एक्स और बी के पावर में वाई एज इट इज़ उतर जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारे पास ए के पावर में माइनस का ट्वेंटी वन, बी के पावर में हमारे पास हो जाएगा ये एट और फोर हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू कैरी हो गया वन, तो ये हो जाएगा फोर्टी टू। डिवाइड बाई में हमारे पास ए के पावर में फाइव आ गया एंड बी के पावर में माइनस का एट आ गया। इक्वल की साइड में ए के पावर में एक्स एंड वाई के पावर में, सॉरी बी के पावर में वाई था, बी टू पावर वाई। अब फिर से वही चीज़ है कि बीच में डिवाइड की साइन है, हमारे पास बेस सेम टू सेम है, तो फिर पावर्स क्या होंगे आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। तो ए के पावर में हो जाएगा हमारे पास माइनस ट्वेंटी वन और माइनस में फाइव, बी के पावर में फोर्टी टू है उसमें से माइनस हो जाएगा हमारा माइनस का एट, तो माइनस माइनस लास्ट में हमारा प्लस का एट हो जाएगा। अगर माइनस के साइन लगाऊँ और फिर माइनस एट लिखूँ तो हमारा वो लास्ट में माइनस माइनस प्लस होगा, इसलिए मैंने डायरेक्ट पर प्लस लिख दिया है। ए के पावर में एक्स हो गया, बी के पावर में वाई हो गया, तो ये हो जाएगा हमारा ए के पावर में minus twenty six and B के पावर में हमारे पास फिफ्टी आ गया, इधर ए के पावर में एक्स बी के पावर में वाई। अगर कंपेयर करोगे ए है यहाँ भी ए है, तो एक्स का वैल्यू निकल कर क्या आ जाएगा डायरेक्ट आपका ट्वेंटी सिक्स माइनस में, तो माइनस ट्वेंटी सिक्स लिख लो। यहाँ भी बी है यहाँ भी बी है, तो वाई का वैल्यू यहाँ से फिफ्टी निकल करके आ जाएगा। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। इसी का एक दूसरा भाई भी है, आइए उसे भी सॉल्व करते हैं। ये रहा हमारा सेकेंड पार्ट। यहाँ पर भी हमको पहले क्या करना है, एक्स और वाई का वैल्यू निकालना है, और जब एक्स वाई का वैल्यू निकल जाए तो लास्ट में इस इक्वेशन को भी सॉल्व करना है, यानी एक्स प्लस वाई करेंगे और प्लस टू करेंगे जब एक्स और वाई का वैल्यू निकल जाएगा तब। तो ये सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमारे पास देखो ए के पावर सॉरी ए प्लस बी के पावर में माइनस वन है, फिर हमारे पास ए के पावर में माइनस वन एंड बी के पावर में भी माइनस वन है, इक्वल के उस साइड में ए के पावर में एक्स एंड बी के पावर में वाई है। तो माइनस वन का मतलब क्या होता है कि अगर कभी पावर माइनस वन हो उसको अगर हमको प्लस बनाना है मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको नीचे ले जाना पड़ेगा, यानी कि इसकी इन दोनों के नीचे एक वन जो छुपा हुआ है वो ऊपर आ जाएगा और ये दोनों हमारे पास नीचे आ जाएंगे, और पावर में जो माइनस वन था वो प्लस वन हो जाएगा, और प्लस वन को लिखने की जरूरत है नहीं। इस साइड में भी हमारे पास वही काम होगा, ये हो जाएगा हमारे पास वन बाई में ए, देखो इस बार अलग अलग है तो इसको अलग अलग लिखेंगे, वन डिवाइड बाई मेरा ए हो जाएगा ये, और इधर मेरे पास वन डिवाइड बाई बी हो जाएगा। बी के पावर में माइनस वन था तो उसको हमने वन डिवाइड बाई बी कर दिया, इसके पावर में प्लस वन लिखने की जरूरत है नहीं क्योंकि प्लस वन लिखने से कोई मतलब होता नहीं है। इक्वल के उस साइड में ए के पावर में एक्स है एंड बी के पावर में वाई है, तो ये अभी तो ऐसे ही रहेगा ए प्लस बी। अगर इसको हम लोग सॉल्व करें ब्रैकेट को तो यहाँ पर हमारे पास ए और बी का एलसीएम क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, एंड उसके बाद क्या किया जाता है, जो एलसीएम है उसे नीचे डिवाइड करते हैं और ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं। ए बी को ए से डिवाइड करेंगे तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा बी, बी का ऊपर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो बी आ जाएगा। उस तरीके से इसको डिवाइड करेंगे तो बी से बी कैंसिल हो जाएगा, ए बच जाएगा, ए का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आ जाएगा।
इक्वल के साइड में ए के पावर में एक्स, बी के पावर में वाई आ गया। तो अब यहाँ पर आप ध्यान दो, ए प्लस बी यहाँ भी है, ए प्लस बी यहाँ भी है, भले बी प्लस ए दिख रहा है लेकिन दोनों का मतलब तो सेम ही होता है। ये डिवाइड में है, बीच में यहाँ पर कोई भी साइन नहीं, मल्टीप्लाई की साइन है, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरा वन वन जा वन हो जाएगा ऊपर में, और नीचे मेरे पास ए बी आ जाएगा। इक्वल के उस साइड में हमारे पास ए के पावर में एक्स है, बी के पावर में वाई है। अब मैं क्या करता हूँ कि इसको ऊपर ले जाता हूँ ताकि ये मेरा ए और बी के फॉर्म में आ जाए। तो वन डिवाइड बाई ए यानी कि ए बी है, तो अगर मुझे ए बी को ऊपर लेकर जाना है तो इसके पावर में मुझे क्या करना पड़ेगा, माइनस वन करना पड़ेगा ना। जैसे नीचे लाना था यानी प्लस वन करना था जब मुझे, तो हमने नीचे ले आया था। अब अगर मैं नीचे से ऊपर लेकर जाऊँगा तो इस तरीके से ये ए बी तो बन जाएगा, लेकिन फिर पावर मेरा माइनस वन आ जाएगा। तो इस बार माइनस वन हम लोग लिख सकते हैं क्योंकि हमने इसको शॉर्ट फॉर्म में कर दिया है, जो हमको काम करना था वो हमारा हो गया है। अब अलग देखो यहाँ पर ए बी के पावर में माइनस वन है तो इसको हम लोग ए के पावर में भी माइनस वन लिख सकते हैं और बी के पावर में भी माइनस वन लिख सकते हैं। इक्वल के उस साइड में ए के पावर में एक्स एंड बी के पावर में वाई हो जाएगा। अब यहीं पे फटाक से सॉल्व कर लो, देखो ए और ए कंपेयर हो रहा है, एक्स का पावर में यानी एक्स जो वैल्यू हो जाएगा वो यहाँ से माइनस वन आ जाएगा, तो एक्स इक्वल टू माइनस का वन, ठीक है, ये माइनस की साइन है। उसी तरीके से यहाँ पर बी और बी कंपेयर हो रहा है तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, तो बी इक्वल टू भी माइनस वन। यहाँ पर शो करके लिखना इस तरीके से, एक्स और बी का, सॉरी बी नहीं यार, वाई का वैल्यू गलती से बी निकल गया, तो वाई का वैल्यू भी माइनस वन हो गया। नाउ हमको जो फाइंड करना था वो हम लोग फाइंड कर लेते हैं, एक्स प्लस में वाई प्लस में टू फाइंड करना था ना, तो एक्स के बदले में माइनस वन लिखो, वाई के बदले में भी माइनस वन लिख दो और फिर प्लस में टू हो जाएगा। तो माइनस और माइनस हमारा प्लस होता है, तो हम लोग माइनस वन और माइनस वन हमारा माइनस का टू हो जाएगा, भले प्लस होता है लेकिन साइन माइनस की ही लगती है, और ये प्लस का टू हो गया, तो माइनस टू प्लस टू आपस में कैंसिल, बच जाएगा जीरो, यानी कि इसकी जो वैल्यू है वो जीरो है। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन भी क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के पास। सो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू नंबर का, हमें सिंप्लीफाई करना है, इस बार कुछ भी सॉल्व नहीं करना है, यानी कि इसको बस शॉर्टकट में हम लोग को सॉल्व करके छोटा बनाना है। सिंप्लीफाई मतलब एक तरह से छोटा कर दो इसको। तो यहाँ देखो एक्स के पावर में ए प्लस बी है, फिर नीचे में एक्स के पावर में सी है और टोटल के पावर में हमारे पास यहाँ पर ए माइनस बी है। तो इसको हम लोग दो तरीके से बना सकते हैं, या तो आप लोग क्या करो फटाफट यहाँ पर a plus b minus c कर दो और उसका मल्टीप्लाई कर दो, लेकिन मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि मैं फॉर्मूला भी लगा सकता हूँ, a plus b a minus b है तो मल्टीप्लाई होकर के a square minus b square वाला फॉर्मूला बन जाएगा, तो वो मुझे लगता है ज़्यादा आसान होगा क्योंकि फॉर्मूला कभी भी लगता है ना तो काम ईजी हो जाता है। तो हम लोग वही करेंगे, इसको मैं लिखूंगा इस तरीके से, एक्स के पावर में ए प्लस बी, इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा ए माइनस बी से, नीचे में हमारे पास एक्स के पावर में जो सी है उसका भी मल्टीप्लाई हो जाएगा ए माइनस बी से, ठीक है, समझ में आ गया ना। ये जो ए माइनस बी है ये ऊपर वाले के लिए भी रहता है और नीचे वाले के लिए भी रहता है, तो ऊपर भी मल्टीप्लाई कर दिया मैंने और नीचे भी मल्टीप्लाई कर दिया। इधर भी सेम काम करेंगे, बीच आप लोग चाहो तो मल्टीप्लाई की साइन लगा सकते हो, ब्रैकेट अगर हटा दिए हो तो एक्स के पावर में बी प्लस सी और इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा हमारा बी माइनस सी, नीचे में एक्स के पावर में जो ए है उसका मल्टीप्लाई हो जाएगा बी माइनस सी से। फिर मल्टीप्लाई कर दो, एक्स के पावर में सी प्लस ए है उसका मल्टीप्लाई सी माइनस ए से हो जाएगा, डिवाइड बाई में हमारे पास एक्स के पावर में बी है उसका मल्टीप्लाई भी सी माइनस ए से हो जाएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया a plus b a minus b वाला फॉर्मूला लग रहा है, बताओ जल्दी से फॉर्मूला क्या होता है, बिल्कुल सही बताया, एक्स के पावर में a square minus b square हो जाएगा, a plus b a minus b is equal to a square minus b square. नीचे हमारे पास एक्स के पावर में ए का सी से मल्टीप्लाई होगा तो ए सी हो गया, माइनस की साइन लगा लीजिए, बी का सी से मल्टीप्लाई होगा तो बी सी हो गया।
मल्टीप्लाई इधर भी सेम काम होगा, b plus c b minus c है तो b square minus c square हो जाएगा। नीचे ए का बी से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स के पावर में ए बी हो गया और माइनस में ए सी हो जाएगा, ए का सी से मल्टीप्लाई होकर के। फिर एक्स के पावर में हमारे पास c plus a c minus a है तो c square minus a square हो जाएगा। डिवाइड में हमारे पास एक्स के पावर में बी सी हो गया, बी का सी से मल्टीप्लाई होकर के, और माइनस में फिर ए का बी से मल्टीप्लाई होकर के ए बी हो जाएगा। अब हम लोग क्या जानते हैं कि अगर हमारे पास मल्टीप्लाई में है और पावर्स अलग अलग हैं तो पावर्स को आपस में ऐड किया जाता है ना, तो बस वही काम करेंगे, एक्स को एक बार ले लेंगे, पावर्स को आपस में ऐड करेंगे, a square minus b square में प्लस कर दो b square minus c square को, ये वाले को, फिर उसमें प्लस कर दो c square minus a square को। नीचे में भी वही काम करो, यहाँ पर भी बेस देखो हमारे पास सेम टू सेम है तो एक्स को एक बार लिख लो, पावर्स को आपस में ऐड कर दो, यहाँ पर a c minus b c है उसमें ऐड कर दो a b minus a c और उसमें ऐड कर दो बी सी माइनस में ए बी। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे तो मेरा प्लस का a square minus a square cancel, minus b square plus b square cancel, minus c square plus c square cancel, तो एक्स के पावर में यहाँ पर हमारे पास कुछ नहीं बचा, जीरो बचा। नीचे में plus a c minus a c cancel, minus b c plus b c cancel, plus a b minus a b cancel, तो नीचे भी एक्स के पावर में जीरो बचा। किसी भी नंबर के पावर में जीरो होता है तो उसका वैल्यू वन आ जाता है, तो one divide by one is equal to one हो जाएगा इसका आंसर। तो देखा आपने कितना मजेदार सॉल्व हुआ। तो बस आपको फटाफट ब्रैकेट्स को सॉल्व करना है, आपका आंसर आ जाएगा। इस टाइप से क्वेश्चन आपने पहले भी सॉल्व कर रखा है। आइए आगे बढ़े। ये रहा सेकेंड पार्ट, ये भी क्वेश्चन है सिंपल, बस मुझे थोड़ा सा बोलने में मेरा मुंह टेढ़ा हो जाएगा। टेढ़ा का मतलब है कि बार बार L M M N L L sorry N L है, देखो अभी से टेढ़ा होने लगा, तो बस उल्टा सीधा नाम दे दिया है, बाकी सॉल्व फटाफट होगा। तो मैं कोशिश करूँगा कि ज़्यादा बोलूँ ना, बस फटाफट सॉल्व करूँ। यहाँ रूट के बाहर में जो भी रहता है हम लोग जानते हैं कि रूट हटाने के बाद वो हमारा वन डिवाइड बाई में आ जाता है। तो एक्स के पावर में एल डिवाइड बाई एक्स के पावर में जो एम है इसके पावर में हमारे पास one divide by L M हो जाएगा। ये वाला जो था वो पावर ऐसे हो जाएगा रूट को हटाने के बाद। उसी तरीके से यहाँ पर भी एक्स के पावर में एम, एक्स के पावर में एन है, ये जो पावर है वो one divide by M N हो जाएगा। यहाँ पर एक्स के पावर में हमारे पास एन है, ये गलती से बी टाइप से आपको दिख रहा होगा, वो एक्चुअल में एन है, और नीचे में एक्स के पावर में एल है, पूरे के पावर में हमारे पास one divide by N L हो जाएगा। बेस हमारा सेम है, पावर को आपस में क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग एक्स एक बार एल माइनस एम कर देंगे और बाहर में हमारे पास वन बाई में एल एम पहले से है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पर भी सेम होगा, एक्स में हम लोग एम माइनस एन करेंगे, ठीक है, और इधर हमारे पास one divide by M N पहले से है। फिर यहाँ पर हमारे पास मल्टीप्लाई के साइन के साथ एक्स पहले से है, यानी कि एन माइनस एल हो जाएगा ये वाला, और बाहर में हमारे पास one divide by N L पहले से है। अब हम लोग अगर नॉर्मली इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारा जब इससे एल एम का यानी एल माइनस एम का वन से मल्टीप्लाई होगा तो एल माइनस एम ही आएगा, तो एक्स के पावर में L minus M divide by L M हो जाएगा, मल्टीप्लाई में एक्स के पावर में एम माइनस एन हो जाएगा वन से मल्टीप्लाई होकर के डिवाइड बाई में एम एन हो जाएगा। फिर एक्स के पावर में हमारे पास एन माइनस एल हो जाएगा, ये एन माइनस एल वन से मल्टीप्लाई हो गया, डिवाइड बाई में एन एल, ठीक है। अब देखो बेस हमारा सेम टू सेम है, मल्टीप्लाई हो रहा है सभी का, तो बेस को एक बार कॉमन ले लेंगे और पावर्स को आपस में ऐड कर देंगे, L minus M divide by L M, ठीक है। फिर ऐड कर दो उसमें M minus N divide by M N, फिर उसमें ऐड कर दो n minus l divide by n l. तो अब यहाँ पर से हमारे पास एलसीएम देखो, यहाँ पर एल भी है, एम भी है और एन भी है, तीनों है, तो हमारा जो एलसीएम होगा वो एम या फिर एल एम एन हो जाएगा, ठीक है। एल भी था, एम भी है और एन भी है, तीनों है, तो एल एम एन हमारा एलसीएम हो गया। हम लोग जानते हैं कि जो डिनोमिनेटर में एलसीएम होता है उससे नीचे डिवाइड करते हैं और जो भी आंसर आता है उसके ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एल एम एन को जब हम लोग इससे डिवाइड करेंगे तो एल और एम हमारा कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या मेरे पास, केवल एन बचेगा। एन के ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो इस तरीके से होगा n multiply l minus m, ठीक है। उसके बाद फिर प्लस की साइन तो प्लस की साइन लगा लो, इससे इसको डिवाइड दोगे तो एम एन कट हो जाएगा, एल बच जाएगा, तो एल का मल्टीप्लाई होगा एम माइनस एन से, ठीक है। उसके बाद फिर प्लस की साइन लगा लो, एल एम एन का जब इससे डिवाइड करेंगे तो एन और एल कट हो जाएगा, बचेगा एम, तो एम का मल्टीप्लाई हो जाएगा एन माइनस एल से, ठीक है। एकदम एक एक स्टेप बता रहा हूँ, ध्यान से देखना। तो ये बन जाएगा हमारा एन एल माइनस में एन के एम से मल्टीप्लाई होकर के एन एम, फिर प्लस में एल एम माइनस में, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है इसलिए माइनस साइन लगाएंगे, एल एन, और फिर प्लस में M N minus plus minus minus M L, divide by में जो हमारे पास एल एम एन है वो तो उतार दो। देखो आपका फटाफट कट होना चाहिए, एन एल यहाँ भी है, एन एल यहाँ भी है, है ना, बस आगे पीछे एल एन या एन एल दोनों एक ही चीज़ होता है, तो माइनस और प्लस आपस में कैंसिल हो जाएगा, minus N M plus N M cancel हो गया, plus L M minus L M cancel हो गया, तो एक्स के पावर में zero divide by L M N आ गया, तो जीरो डिवाइड बाई कोई भी नंबर रहता है तो जीरो ही हो जाता है, तो एक्स के पावर में जीरो यानी कि यहाँ पर भी हमारा आंसर जो है वो वन आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको दोनों भाई को सॉल्व करना था, यानी कि क्वेश्चन नंबर टू के दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करना था। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। चलिए आगे के भी जो क्वेश्चन बचे हुए हैं ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर, उन्हें भी फटाफट सॉल्व करना सीखते हैं। सो ट्वेंटी थ्री वाला जो हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पर हमको ये लेकर के आना है, इसको सॉल्व करना है और इसका जो वैल्यू है इसके बराबर लाना है। तो हम लोग यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास ए डिवाइड ए प्लस है ना वन बाई बी के पावर में एम है और यहाँ b plus one by a के पावर में एम है। सॉल्व करते हैं, शॉर्टकट तरीका मैंने आपको सिखाया है, इसका इससे मल्टीप्लाई करो, ऊपर में ऐड कर दो, तो बी कैसे मल्टीप्लाई होगा तो ए बी आ जाएगा, तो ए बी का फिर हम लोग वन में ऐड कर देंगे, डिवाइड बाई में जो बी है वो तो रहेगा ही, इसको ब्रैकेट में रखो, पावर में एम अभी रहने दो। नीचे में है ना, यहाँ पर सब पहले ऊपर का ही काम कर लेते हैं तमाम। यहाँ पर भी बी कैसे मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ भी हमारे पास ए बी आ जाएगा, बस माइनस में वन हो जाएगा क्योंकि माइनस की साइन है, डिवाइड बाई में ये बी उतर जाएगा और पावर में जो एन है वो उतार दो। यहाँ पर हम लोग फिर वही काम करेंगे, ए बी का ए से मल्टी यानी ए का बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी प्लस में वन हो जाएगा, डिवाइड बाई में ए आ गया, पावर में एम हो जाएगा, मल्टीप्लाई के साइन के साथ यहाँ भी ए का बी से मल्टीप्लाई होगा तो ए बी आ जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा ए बी माइनस में वन डिवाइड बाई में ए पूरे पावर में एन। यहाँ भी देखो हमारा सेम टू सेम है, पावर अलग अलग है तो हम लोग इसको कॉमन करके लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से। ये हो जाएगा हमारे पास ए बी प्लस में वन डिवाइड बाई बी है और पूरे के नीचे में हमारे पास यहाँ पर ए बी प्लस में वन डिवाइड बाई ए है। तो दोनों के पावर में चूंकि एम था इसलिए हमने पावर्स को इस तरीके से कॉमन लिख लिया है। जो अंदर था वो हम लोग एज it is रहने देंगे क्योंकि यहाँ पर डिवाइड बाई देखो बी है, डिवाइड बाई ए है, तो दोनों अलग अलग है, बेस हमारा एक्चुअल में अलग अलग है, इसीलिए हम लोग पावर को कॉमन करके लिखेंगे। सेम काम यहाँ भी देखो डिवाइड में बी है, यहाँ ए है, तो हम लोग पावर्स को यहाँ पर कॉमन ले लेंगे, इसको ऐसे ही लिखेंगे ए बी माइनस में वन डिवाइड बाई बी पूरे के डिवाइड में ए बी माइनस में वन डिवाइड बाई ए पूरे के पावर में एन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग अगर इसको रेसिप्रोकल करके लिखो, देखो इसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, अगर एक फ्रैक्शन है नीचे दूसरा फ्रैक्शन है, दोनों डिवाइड हो रहे हैं तो हम लोग डिवाइड को क्या करते हैं मल्टीप्लाई में चेंज कर देते हैं और फ्रैक्शन को रेसिप्रोकल कर देते हैं। यानी ये हो जाएगा हमारा A B plus one divide by में बी, यहाँ पर ये डिवाइड की साइन मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगी और इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। रेसिप्रोकल मतलब ए ऊपर चला जाएगा और ए बी प्लस वन नीचे आ जाएगा, पूरे के पावर में जो एम है वो रहेगा। उस तरीके से इधर भी सेम काम होगा, यहाँ पर हमारे पास A B minus one divide by B रहेगा, ये डिवाइड की साइन मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगी तो ए ऊपर आ जाएगा और ए बी माइनस वन नीचे चला जाएगा, पूरे के पावर में एन हो गया। तो देखो यहाँ भी ए बी प्लस वन, यहाँ नीचे में भी A B plus one cancel, यहाँ भी ए बी माइनस वन, यहाँ भी नीचे में, क्योंकि देखो बीच में मल्टीप्लाई की साइन है तो हम लोग न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को कैंसिल कर सकते हैं। तो यहाँ वन बचा, यहाँ भी वन बचा, तो ए का वन से मल्टीप्लाई होकर के ए आ जाएगा, नीचे बी का वन से मल्टीप्लाई होकर के बी आ जाएगा, तो ए बी यानी ए डिवाइड बाई बी के पावर में एम हो गया। यहाँ भी सेम चीज़ होगा, ए डिवाइड बाई बी के पावर में एन हो जाएगा। बेस हमारा सेम हो गया, पावर अलग अलग है, बीच में मल्टीप्लाई की साइन है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बेस को हम लोग एक बार लिख लेंगे, ए डिवाइड बाई बी लिख लेंगे और पावर्स को आपस में ऐड कर देंगे, एम प्लस एन कर देंगे। हमारा फॉर्मूला लग गया ये वाला, ए मल्टी ए के पावर में एम इंटू ए के पावर में एन इक्वल टू ए के पावर में एम प्लस में एन। तो यही फॉर्मूला लग गया और यही हमको लाना था। राइट हैंड साइड आ गया हमारे पास, देखो ना ये तो लेकर के आ रहा था, आ गया हमारा आंसर। तो इस तरीके से आपको Questions number 23 को सॉल्व करना था। चलिए जो लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर्थ नंबर का इस एक्सरसाइज का या कह लो इस चैप्टर का, उसके बाद जो बच जाएंगे क्वेश्चन ना हिंट वाला या फिर छोटे शॉर्ट आंसर वाले, वो आप लोग खुद से कर सकते हो। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे तो बाकी क्वेश्चन आपसे खुद से बन जाएगा। हम लोग फिर नेक्स्ट चैप्टर करेंगे, हम लोग पहले कंप्लीट करेंगे एक्सरसाइज। जब एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगा ना तो उसके बाद जो बचे हुए क्वेश्चन रहते हैं एमसीक्यूज वाले क्वेश्चन, वो सब बाद में किया जाएगा, ठीक है। चलिए जो लास्ट क्वेश्चन है जल्दी से उसे सॉल्व किया जाए। तो ये रहा हमारा ट्वेंटी फोर्थ का फर्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर हमें बोल रहा है ए का वैल्यू इतना है, बी का वैल्यू इतना है और सी का वैल्यू इतना है। हमको ये प्रूव करना है कि ए के पावर में m माइनस एन, बी के पावर में एन माइनस एल और सी के पावर में एल माइनस एम जो होगा वो इक्वल होगा वन का। हम लोग क्या करेंगे, ये जो ए बी और सी का वैल्यू दिया हुआ है ना वो यहाँ पर पुट करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास जो दिया हुआ है ए के पावर में एम माइनस एन, बी के पावर में एन माइनस एल और सी के पावर में एल माइनस एन, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग पुट कर देते हैं वैल्यूज़। तो हमारे पास ए के बदले में हमको क्या लिखना पड़ेगा, x के पावर में m plus n and y के पावर में l, ये a के बदले में हमने इतना लिखा है। और a के पावर में m माइनस एन है ना, तो इस ये a का वैल्यू लिख लिया हमने, अब इसके पावर में m माइनस एन भी लिखना पड़ेगा ये वाला। उसी तरीके से b के बदले में हम लोग पहले इसको लिख लेते हैं। देखो बीच में कोई भी साइन यानी कि सभी में मल्टीप्लाई की साइन है, तो बीच में चाहो तो आप लोग मल्टीप्लाई से लगा सकते हो। तो b के बदले में हम लोग x के पावर में n प्लस में l लिखेंगे एंड y के पावर में m लिखेंगे, और पूरे के पावर में हमारे पास क्या है भैया, तो n माइनस एल है, तो n माइनस एल उतार लो। फिर c के पावर में जो भी है तो वो उतार लेते हैं, सॉरी c के बदले में हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर x, x के पावर में l प्लस एम, ठीक है, ब्रैकेट में लिखता हूँ क्योंकि बाकी जो मैंने ब्रैकेट में लिखा है, एंड y के पावर में n, ये c का वैल्यू जो हमको दिया हुआ था वो हमने उतारा, पूरे के पावर में l माइनस एम है तो उसको उतार लो। अब देखो यहाँ पर जो पावर है वो इसके साथ ही मल्टीप्लाई होगा और इसके साथ ही मल्टीप्लाई होगा, तो x के पावर में m प्लस एन उसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा m माइनस एन, फिर वाई के पावर में जो एल है उससे में मल्टीप्लाई हो जाएगा एम माइनस एन। उसी तरीके से इधर भी एक्स के पावर में एन प्लस एल पहले से है ये वाला, उसका मल्टीप्लाई हो जाएगा एन माइनस एल से, और फिर जो एम है उसका भी मल्टीप्लाई, सॉरी वाई के पावर में एम है यार, वाई के पावर में एम उसका मल्टीप्लाई हो जाएगा एन माइनस एल से। लास्ट में भी सेम काम होगा, एक्स के पावर में एल प्लस एम जो है पहले से उसका मल्टीप्लाई हो जाएगा एल माइनस एम से, एंड वाई के पावर में जो एन है उसका मल्टीप्लाई भी हो जाएगा एल माइनस एम से। एक काम करते हैं हम लोग एक्स की जो वैल्यूज है वो सबको इकट्ठा लिखते हैं। देखो यहाँ पर हमारे पास m plus n m minus n है, तो फॉर्मूला यूज़ होगा हमारे पास कौन वाला, एम का स्क्वायर माइनस एन का स्क्वायर वाला। तो एक्स के पावर में एम स्क्वायर माइनस में एन स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगा दिया मैंने, ठीक है। उसी तरीके से ये एक्स वाले लोग को देखो सभी मल्टीप्लाई में है तो आप लोग आगे पीछे लिख सकते हो, जैसे two multiply three multiply five दिया हुआ रहेगा तो उसको हम two multiply five multiply three भी तो लिख सकते हैं ना। तो सेम का मैं इसीलिए कर रहा हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो, वाई वाई को इकट्ठा कर ले रहा हूँ, एक्स एक्स को इकट्ठा कर ले रहा हूँ। तो एक्स के पावर में यहाँ पर भी एन प्लस एल है, एन माइनस एल है, तो ये हो जाएगा एन का स्क्वायर माइनस में एल का स्क्वायर, ठीक है। फिर यहाँ पर भी एक्स है, एक्स के पावर में L plus M L minus M है, तो एल का स्क्वायर माइनस में एम का स्क्वायर, बच गया वाई। तो वाई का देखो यहाँ पर मल्टीप्लाई होगा एल एम से, तो एल एम हो जाएगा, माइनस में एल का एन से मल्टीप्लाई होगा तो एल एन हो जाएगा। फिर कहाँ गया वाई, एक तो ये रहा वाई, वाई के पावर में एम का एन से मल्टीप्लाई होगा तो एम एन हो जाएगा, माइनस की साइन लगा लो, एम और एल का मल्टीप्लाई होगा तो एम एल हो जाएगा। फिर ये लास्ट में वाई बचा, वाई लिख करके एन का एल से मल्टीप्लाई होगा तो एन एल, और माइनस में एम का एन से मल्टीप्लाई होगा तो फिर से वही एम एन हो गया। एक्स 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 हमारे पास आ रहा है, सभी में मल्टीप्लाई की साइन छुपी हुई है, तो बेस सेम है तो पावर्स आपस में क्या होंगे, ऐड हो जाएंगे। तो एक्स के पावर में m square minus n square में ऐड कर दो आप लोग n square minus L square को, उसमें ऐड कर दो एल स्क्वायर माइनस में एम स्क्वायर को। उस तरीके से वाई में भी same to same Y Y Y है, सभी मल्टीप्लाई में है, तो यहाँ पर भी पावर्स क्या होंगे आपस में ऐड हो जाएंगे। तो ये हो जाएगा हमारा एल एम माइनस में एल एन, उसमें ऐड हो जाएगा एम एन माइनस में एम एल, और उसमें ऐड हो जाएगा एन एल माइनस में एम एन। अब देखो यहाँ पर फटाफट कट होगा क्योंकि हमको लास्ट में वन लाना था ना, तो देखना सब सॉल्व हो जाएंगे। एम स्क्वायर प्लस वाला, एम स्क्वायर माइनस वाला, n square plus minus cancel, L square plus minus cancel, x के पावर में जीरो बचा, वाई के पावर में देखो यहाँ पर हमारे पास प्लस का एल एम है, माइनस वाला भी होगा, एल एम है ना, ये देखो एल एम एल एम ख़त्म, ये एल एन है, एक और एल एन होगा, ये देखो एल एन, एन एल और L M sorry L N एक ही चीज़ होता है, मल्टीप्लाई में है तो आगे पीछे आप लिख सकते हो, एम एन एम एन खत्म, प्लस माइनस, तो वाई के पावर में भी जीरो हो गया, तो ये हो जाएगा वन के पावर में जीरो यानी कि वन, मल्टीप्लाई वाई के पावर में जीरो यानी कि वन, तो one into one equal to one आ गया। तो हमने लेफ्ट हैंड साइड से सॉल्व करना शुरू किया था, हमको राइट हैंड साइड में वन लेकर आना था, वो हमारा आ गया। तो यहाँ पर लिख दो आप लोग राइट हैंड साइड। कंप्लीट हो गया हमारा Questions number 24 का फर्स्ट पार्ट। चलिए जो लास्ट क्वेश्चन बच गया सेकंड पार्ट वाला, उसे भी फटाक से सॉल्व करते हैं। और अगर आपको कुछ डाउट हो तो इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, साथ ही हम अभी अपना एप्लीकेशन भी लॉन्च करने वाले हैं, तो ऐप के थ्रू भी आपको मैं लाइव पढ़ाऊंगा, आप चिंता मत करो, हम डिटेल में हम लोग समझेंगे चीज़ों को।
तो नेक्स्ट वाला भी सिमिलर क्वेश्चन है, बस यहाँ पर हमसे x, y और z का वैल्यू दे दिया है और बोल रहा है कि x के पावर में m, y के पावर में n, z के पावर में l जो है इसका वैल्यू इक्वल होगा x के पावर में n, y के पावर में l और z के पावर में m का। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों को अलग अलग सॉल्व करेंगे। पहले हम लोग लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व कर देते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास x के पावर में m, y के पावर में n और z के पावर में l है, ठीक है। यहीं पर फटाक से सॉल्व करता हूँ। X के बदले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे a के पावर में m प्लस एन और पूरे के पावर में m है ना, तो यहाँ पर पूरे के पावर में n भी लिख दो। उसी तरीके से y के बदले में हम लोग लिखेंगे यहाँ पर a के पावर में आ, क्या है भैया, n प्लस एल है, तो n प्लस एल ये y के बदले हमने लिख लिया और पूरे के पावर में हमारे पास देखो y के पावर में क्या है, n है ना, तो इसको भी उतारना पड़ेगा। उसी तरीके से z के बदले में हम लोग लिखेंगे a के पावर में l प्लस एन, ठीक है, ये z के बदले लिख लिया और पूरे के पावर में l एक और है तो इस l को भी उतार लो। फिर सॉल्व कर लो, अब यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये हो जाएगा हमारा a के पावर में n के m से मल्टीप्लाई होगा तो एन एम या फिर एम एन लिख लो। फिर a का सॉरी यहाँ पर प्लस ही साइन तो प्लस ही साइन लगा लो, n का n से मल्टीप्लाई होगा तो n का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर अब a है यहाँ पर बीच में मल्टीप्लाई की आप साइन लगा सकते हो चाहो तो बीच बीच में, a के पावर में n का n से मल्टीप्लाई होगा तो n का स्क्वायर आ गया, ठीक है। देन हमारे पास n का l से मल्टीप्लाई होगा, लेकिन यहाँ पर कुछ गड़बड़ लग रहा है मुझे, दो दो बार n का स्क्वायर आ रहा है ना, रुको तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कुछ गड़बड़ मैंने लिखा है क्या। हाँ मैंने गड़बड़ लिखा है, गड़बड़ मैंने पकड़ा ही गया था यहाँ पर एन के स्क्वायर दो बार आया तो गड़बड़ ये लिखा है कि देखो x के बदले में मैंने m के पावर ए के पावर में m प्लस एन तो लिख लिया, लेकिन x के पावर में m था ना और यहाँ पर मैंने गलती से n लिख दिया है, तो यहाँ पर मुझे m करना पड़ेगा। तो m का m से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर मेरा इस लाइन को मैं कट करता हूँ, अच्छे से लिखता हूँ दोबारा से, a के पावर में m का स्क्वायर हो जाएगा, m का m से मल्टीप्लाई होकर के फिर बीच में प्लस एन है तो प्लस साइन लगा लो, m का n से मल्टीप्लाई होकर के एम एन हो जाएगा। फिर a का मल्टीप्लाई हो जाएगा n का n से मल्टीप्लाई होकर के n का स्क्वायर, n का l से मल्टीप्लाई होगा तो एन एल। फिर हमारे पास a के पावर में l का l से मल्टीप्लाई होगा तो l का स्क्वायर और फिर एन एल हो जाएगा। अरे यार फिर से एन एल आ जा रहा है, मुझे लग रहा है फिर गड़बड़ हो रहा है। ए के पावर में एल प्लस एन था, एल प्लस एन हमने लिख लिया जेड के बदले में, पूरे के पावर में एल है, पूरे पावर में एल है, ठीक है, तो एल का एल से मल्टीप्लाई हुआ एल का स्क्वायर, फिर एल एन आ गया, यहाँ पर एन प्लस एल था, एन प्लस एल है तो यहाँ भी हमारा एन एल आएगा। हम्म कुछ गड़बड़ तो मुझे अब यहाँ पर नहीं समझ में आ रहा है। चलो इसको हम लोग अगर सॉल्व करते हैं तो मेरा यहाँ पर बेस सेम टू सेम है तो पावर ऐड हो जाएगा, एम का स्क्वायर एन का स्क्वायर एल का स्क्वायर आ जाएगा, एन एम एन एल, और यहाँ पर कुछ दूसरा आना चाहिए था, एन एल एन एल दो बार आ रहा है। मुझे डाउट हो रहा है कि इसमें क्वेश्चन नंबर टू में कुछ गड़बड़ हो रहा है, क्योंकि रात ही बहुत हो गई है ना, नींद भी लग रहा है। कोई बात नहीं, मेरे को एक अच्छे से चेक कर लेता हूँ कहाँ पे गड़बड़ हो रहा है। क्वेश्चन मैंने लगता है कुछ गड़बड़ किया उतारने में। हाँ तो जैसा मुझे डाउट था वही हो रहा है, मैं क्वेश्चन ही गलत उतार लिया हूँ नींद में। यहाँ पर ए के पावर में हमारे पास एल प्लस एन जो लिखा है ना, वो एक्चुअल में एल प्लस एम होना चाहिए था, ठीक है। तो होता है ऐसी छोटी छोटी गलती हो जाती है जब बहुत सारे आप लोग क्वेश्चन सिमिलर क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, L M M N L L L L जब बार बार आते रहता है ना तो होता है ऐसी गड़बड़ी, कोई बात नहीं, मुझसे भी हो गई, इंसान उन गलती होता है। तो यहाँ पर ये एम हो जाएगा तो ये मेरा एम एल हो जाएगा, बस इतना छोटा सा चीज़ होगा। तो देखो सब बेस हमारा सेम है ना, तो बेस एकदम इकट्ठा उतर जाएगा, ए उतर जाएगा, पावर साइड हो जाएगा। तो मैं पावर को अच्छे से लिखता हूँ, जैसे पहले मैं एम का स्क्वायर लिखता हूँ, फिर हमारा प्लस में एन का स्क्वायर लिखता हूँ, फिर प्लस में एल का स्क्वायर लिखता हूँ, सभी को तो हमको ऐड ही करना है। फिर प्लस में एम एन लिखता हूँ, ठीक है। फिर प्लस में हम लोग एन एल लिख देते हैं और फिर लास्ट में प्लस में एम एल लिख देते हैं। तो ये हमारा अभी हमने सॉल्व किया राइट लेफ्ट हैंड साइड को, तो हमारा आंसर इतना आया। अब इसके आगे तो ये सॉल्व होगा नहीं। अब हम लोग क्या करेंगे, राइट हैंड के पास जाएंगे। अभी एल एच एस सॉल्व हुआ लेफ्ट हैंड साइड, अब राइट हैंड साइड के पास आते हैं। तो राइट हैंड साइड के पास हमारे पास क्या है भैया, इस बार कोई गड़बड़ नहीं करूँगा, एकदम पक्का। एक्स के पावर में एन है, वाई के पावर में एल है और जेड के पावर में एम है। तो एक्स के बदले में फिर वही काम करेंगे हम लोग, ए के पावर में एम प्लस एन लिख देंगे और फिर पूरे के पावर में हमारे पास एन है ना, तो इस एन को भी उतार लेंगे। फिर वाई के बदले में हम लोग फिर वही करेंगे, ए के पावर में एन प्लस एल है, वाई का वैल्यू ये उतारेंगे, पूरे के पावर में एल है तो उसको उतार लेंगे। फिर जेड के बदले में भी ए के पावर में एल प्लस एम है, इसको एज इट इज़ उतार लेंगे और जेड के पावर में एम है तो उसको उतारेंगे, ठीक है। अब ये हो जाएगा हमारा ए के पावर में एम के एन से मल्टीप्लाई होगा तो एम एन आ गया, एन के एन से मल्टीप्लाई होगा तो एन का स्क्वायर आ जाएगा। फिर ए के पावर में एन के एल से मल्टीप्लाई होगा तो एन एल आ जाएगा, एल के एल से मल्टीप्लाई होगा तो एल का स्क्वायर आ जाएगा। फिर ए के पावर में एल के एम से मल्टीप्लाई होगा तो एल एम हो जाएगा और फिर प्लस में एम का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ भी देखो इकट्ठा हमारा सेम टू सेम हो जा रहा है बेस, तो बेस को इकट्ठा लिख लेते हैं, पावर्स को आपस में ऐड करते हैं। तो यहाँ भी देखो एम का स्क्वायर है तो पहले मैं एम का स्क्वायर लिखता हूँ, फिर एन का भी स्क्वायर होगा तो एन का स्क्वायर लिख लेता हूँ, फिर एल का स्क्वायर है तो एल का भी स्क्वायर लिख लेता हूँ, है ना। बस अब पावर्स को तो ऐड करना है। फिर देखो एम एन भी है, एम एन उतार लो। फिर हमारे पास पहले हमने क्या लिखा था, एन एल लिखा था ना, तो ये वाला एन एल को लिख लेते हैं। और फिर हमारे पास एम एल भी जरूर होगा, तो एल एम मैंने लिखा है, पिछले बार एम एल था, दोनों का मतलब एक ही होता है, तो एम एल लिख दो। तो देखो हमारा यहाँ पर जब हमने दोनों को सॉल्व किया, इस वाले पार्ट को सॉल्व किया तो भी इतना ही आ रहा है, इस वाले पार्ट को सॉल्व किया तो भी इतना ही आ रहा है। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का जो वैल्यू है दोनों इक्वल आ रहा है। तो लास्ट में बस हम लोग इतना लिख देंगे, सो है ना, लेफ्ट हैंड साइड जो है इक्वल है राइट हैंड साइड के। बस हमारा काम हो गया कंप्लीट यहाँ पर, और आई होप आपका भी काम अच्छे से कंप्लीट हो गया होगा बच्चों। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो आगे के चैप्टर्स हैं ना उन्हें भी मैं आपको इसी तरीके से डिटेल में समझाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, थोड़ी सी गलतियाँ वलतियाँ हो गई हैं उसको ध्यान मत देना ज़्यादा, है ना। बाकी मैंने कोशिश की आपको एकदम परफेक्ट समझाने की। अगर आपको अच्छे समझ में आ गया हो तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।